नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका deep study circle के हिंदी यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में जो पेपर हुआ था फर्स्ट शिफ्ट में, तो उसमें MATH, REASONING और DI के जो क्वेश्चन आए थे वो आज की इस वीडियो में सॉल्व करेंगे और जो भी क्वेश्चन इससे पहले वीडियो में छूट गए थे वो सारे कवर करेंगे। वीडियो को लास्ट तक देखें। चलिए देखते हैं। सबसे पहले जो आपका MATH का क्वेश्चन आया था वो आया था अंडर रूट में, अंडर रूट में क्वेश्चन मार्क अपॉन में 196 बराबर में 72 अपॉन 56, ठीक है। तो जो क्वेश्चन मार्क है उसकी जगह हम लोगों ने मान लिया क्या, x, तो अंडर रूट में x बटे अंडर रूट में ये क्या हो जाएगा एक सौ छियानवे, और एक सौ छियानवे किसका वर्गमूल होता है, 14 का। तो ये अंडर रूट एक्स बटे क्या आ गया, 14 आ गया। इसके बाद बहत्तर बटे छप्पन ऐसे ही, तो 14 से काटेंगे छप्पन को, चौदह चौको छप्पन, और 4 से बहत्तर को काटेंगे तो कितने बार में कटेगा, 18 बार में। यानी यहाँ क्या हो गया, अंडर रूट एक्स बराबर 18। तो एक्स बराबर यहाँ से अंडर रूट का साइन हटेगा, यहाँ जाएगा तो क्या हो जाएगा, स्क्वायर हो जाएगा। तो एक्स बराबर कितना आ जाएगा, 18 स्क्वायर अर्थात 324। तो 31 का सी सही आंसर आपका होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन जो था वो आपका फॉर्मूला बेस था, ठीक है। इसको देखते हैं क्या दे रहा था। बत्तीसवां क्वेश्चन था, आठ सौ पिचासी गुणे आठ सौ पिचासी गुणे आठ सौ पिचासी प्लस एक सौ पंद्रह, एक सौ पंद्रह, एक सौ पंद्रह बटे आठ सौ पिचासी गुणे आठ सौ पिचासी प्लस एक सौ पंद्रह इंटू एक सौ पंद्रह माइनस आठ सौ पिचासी गुणे एक सौ पंद्रह। तो इसमें हमने आठ सौ पिचासी को ए मान लिया और एक सौ पंद्रह को बी मान लिया। तो यहाँ से क्या हो गया, A A into A into A, A cube बन गया, और यहाँ से B into B into B क्या बन गया, बी क्यूब बन गया। इसके बाद यहाँ पे देखिए ये आठ सौ पचासी को ही माना तो ये क्या बन गया, ए स्क्वायर बन गया, और यहाँ पे एक सौ पंद्रह बी माना तो ये प्लस बी स्क्वायर बन गया, और ये A into B minus के ए इंटू बी। अब A cube plus B cube का फॉर्मूला क्या होता है, A square plus B square minus के ए बी, ठीक है, और ब्रैकेट में ए प्लस बी। तो और नीचे भी क्या है, A square plus B square minus के बी। तो ये इससे ये कट गया आपका। अब आपका क्या बचा, ए प्लस बी। तो वैल्यू वापस रख देंगे, ए क्या माना था आठ सौ पिचासी और बी को क्या माना था एक सौ पंद्रह। तो आठ सौ पिचासी और जब एक सौ पंद्रह को जोड़ेंगे तो ये क्या आ जाएगा, एक हज़ार, ठीक है। तो इसका आंसर डी सही होगा, एक हज़ार। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
अंडर रूट में फाइव माइनस रूट थ्री बटे अंडर रूट में फाइव प्लस रूट थ्री किसके बराबर है, ठीक है। तो जब भी इस टाइप के सवाल आते हैं तो क्या करते हैं, ऊपर वाली संख्या को क्या कहते हैं, अंश कहते हैं, नीचे वाली संख्या को हर कहते हैं, ठीक है। तो हर के न्यूमिनेटर्स, हर न्यूमिनेटर के कॉन्जुगेट से ऊपर नीचे गुणा कराते हैं, यानी हर के व्युत्क्रम से, यानी अगर ये संख्या प्लस है तो माइनस से ऊपर नीचे क्या करा देंगे, गुणा, यानी ये संख्या ऐसा ही five minus root three upon में फाइव प्लस रूट थ्री और फाइव माइनस रूट थ्री का क्या कर दिया, ऊपर नीचे क्या करा दिया, गुणा करा दिया। अब देखिए ऊपर क्या बन गया, ए माइनस बी का क्या बन गया, होल स्क्वायर। तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, A square plus B square minus के टू ए बी, और बटे में देखिए ए प्लस बी और ए माइनस बी, तो ये क्या होता है, ए स्क्वायर माइनस के बी स्क्वायर, ठीक है। अब उसको सॉल्व करेंगे तो रूट फाइव का स्क्वायर क्या हो जाएगा, फाइव, रूट थ्री का स्क्वायर क्या हो जाएगा, थ्री, माइनस के टू इंटू में रूट फाइव इंटू में रूट थ्री क्या हो जाएगा, रूट पंद्रह हो जाएगा, ठीक है। पाँच तीन क्या हो जाएगा, आठ, माइनस के टू रूट पंद्रह बटे में दो हो जाएगा। अब ये दो का अलग अलग भाग कर देंगे, दो का इस आठ में कर देंगे, दो का इसमें कर देंगे, तो दो चौको आठ, दो से दो कट जाएगा, तो आंसर क्या आ जाएगा, फोर माइनस रूट पंद्रह, यानी ऑप्शन बी आपका क्या होगा, बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। टीवी के सेट का मूल्य, टीवी के सेट का मूल्य तीस परसेंट घटने पर उसकी बिक्री बीस परसेंट बढ़ गई, ठीक है। यानी उसका मूल्य जो था वो तीस परसेंट अगर घटा दिया तो उसकी बिक्री जो हो गई बीस परसेंट बढ़ गई, तो दुकानदार की आय पर उसका क्या प्रभाव पड़ा, ये क्वेश्चन था। तो इसको देखते हैं। तीस परसेंट क्या है, घटाइए तो माइनस में लेंगे माइनस तीस, और बीस परसेंट बढ़ गई तो प्लस बीस, माइनस तीस प्लस बीस माइनस तीस गुणे बीस बटे सौ, जीरो से जीरो क्या हो जाएगा, यहाँ कट जाएगा, ठीक है। और माइनस के तीस से प्लस के बीस जाएंगे तो क्या बचेगा, माइनस के दस, और ये तीन दूनी छः, माइनस के छः, तो जी आंसर आ गया माइनस के सोलह, और माइनस दर्शाता है कि क्या हो गई, उसकी आय क्या हो गई, घटी है, कितनी घटी, सोलह प्रतिशत घटी है, यानी ऑप्शन डी आपका सही होगा। दोस्तों जो जो मैं क्वेश्चन स्किप कर रहा हूँ, ये क्वेश्चन मैंने इससे पहले वाली वीडियो में सारे क्वेश्चन आपको सॉल्व कराए थे, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, और जिन्होंने भी सेकंड शिफ्ट का पेपर दिया था उनका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पर जाकर आप अपनी आंसर की चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो जीके के जितने भी क्वेश्चन हैं, जीके है, साइंस है, उस सारे क्वेश्चन की मैंने एक अलग वीडियो बना रखी है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप उसको देखकर अपने क्वेश्चंस को मिला सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। चार खिलाड़ियों की औसत उम्र अठारह पॉइंट फाइव वर्ष है, अठारह पॉइंट पाँच वर्ष है। अगर कोच की उम्र भी इसमें शामिल की जाए तो औसत कितना हो जाता है, उम्र बीस परसेंट बढ़ जाती है, तो कोच की उम्र क्या है। ठीक है, चलिए देखते हैं। तो चार खिलाड़ियों की जो औसत उम्र है वो कितनी है, अठारह पॉइंट फाइव। तो चार खिलाड़ियों की उम्र का योग कितना हो जाएगा, चूंकि औसत बराबर होता है योग बटे संख्या, औसत बराबर क्या होता है, योग बटे जितनी संख्या होती है, यही होता है। तो योग बराबर निकालना तो क्या कर देंगे, औसत इंटू संख्या। तो चार खिलाड़ियों की अगर आयु का योग निकालना है तो औसत कितना है, एट अठारह पॉइंट फाइव, और चार खिलाड़ी संख्या कितनी है, चार, तो अठारह पॉइंट फाइव से चार का गुणा करा देंगे तो ये आ जाएगा आपका सेवेंटी फोर। ठीक है, अब वो कह रहे हैं कि इसमें अगर कोच को भी शामिल कर लिया जाए तो औसत बीस परसेंट बढ़ जाती है। अब अगर कोच को शामिल कर लेंगे तो कितने लोग हो जाएंगे, पाँच लोग हो जाएंगे। तो पाँच लोगों की औसत उम्र कितनी हो जाएगी, अठारह पॉइंट फाइव थी चार लोगों की, बीस परसेंट क्या हो जाती है, बढ़ जाती है। तो बीस परसेंट बढ़ाने के लिए अठारह पॉइंट फाइव का एक सौ बीस परसेंट यानी बीस परसेंट क्या कर देंगे, बढ़ा देंगे। तो अठारह पॉइंट फाइव इंटू एक सौ बीस बटे सौ, जीरो से जे जीरो कट गई, इसको सॉल्व कर लेंगे तो ये आंसर आ जाएगा आपका बाईस पॉइंट दो। अर्थात पाँच लोगों की जो औसत उम्र हो गई वो कितनी हो गई, बाईस पॉइंट टू। ठीक है, अब इनका क्या निकाल लेंगे, योग निकाल लेंगे पाँच लोगों का। तो पाँच लोगों का योग कितना हो जाएगा, बाईस पॉइंट दो इनका औसत हो गया और पाँच से गुणा करा दिया तो ये आ गया ग्यारह। यानी पाँच लोगों की जो आयु का जो योग आया वो सॉरी एक सौ ग्यारह, कितना आ गया, एक सौ ग्यारह आ गया। बाईस पॉइंट टू इंटू फाइव बराबर एक सौ ग्यारह इनका क्या आ गया, योग आ गया। ठीक है, अब क्या कर देंगे, कोच की आयु अपन को निकालना है तो क्या हो जाएगी, पांच लोगों में से अगर चार लोगों की घटा देंगे तो क्या आ जाएगी, कोच की आयु आ जाएगी। तो कोच की आयु बराबर क्या हो जाएगा, एक सौ ग्यारह माइनस की कितना हो जाएगा, चौहत्तर था सैंतीस वर्ष। कितनी हो जाएगी कोच की आयु, यानी डी आंसर आपका बिल्कुल सही है, सैंतीस वर्ष। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एकल का विलोम शब्द है। ठीक है, एकल का क्या होता है, विलोम शब्द क्या होता है, बहुल। इसका ऑप्शन ए बिल्कुल सही है। दर्प का पर्यायवाची कौन सा है, ठीक है, दर्प का पर्यायवाची कौन सा होता है, अहंकार। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, मन को हर-, हरने वाला, किसको, मन को हरने वाला वाक्य के लिए निये गए नीचे दिए गए विकल्प में से एक शब्द को चुनिए। तो मन को हरने वाला क्या होता है, मनोहर। ऑप्शन बी बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन है, गागर में सागर भरना मुहावरे का अर्थ लिखिए। गागर में सागर यानी बहुत छोटे में बहुत अधिक बात कहना, यानी ऑप्शन बी इसका सही होगा, थोड़े में बहुत कहना। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। निम्न में शुद्ध वर्तनी कौन सी है, तो इसका सी आंसर होगा महत्वाकांक्षा। ठीक है, अब ये जो आपके इकतालीस, बयालीस, तैंतालीस हैं। ये क्वेश्चंस क्या हैं आपके पैसेज पे आधारित हैं, इसलिए इसमें टाइम लगेगा, ये मैं स्किप कर रहा हूँ। 44 क्वेश्चन देखिए क्या होता है, give synonyms for the following famous. Famous के लिए सिनोनियम्स क्या होगा? सिनोनियम्स होता है पर्यायवाची, तो फेमस का क्या होगा? पॉपुलर, ठीक है, सी इसका आंसर सही होगा। इसके बाद give antonyms for the following transparent. Transparent के लिए विलोम शब्द क्या होगा, एंटोनियम्स क्या होगा? तो इसका सही आंसर होगा ओपेक, यानी सी आंसर इसका सही होगा। अब ये reasoning के सवाल यहाँ से आ जाते हैं, चलिए देखते हैं। निम्न विकल्पों से संबंधित शब्द का चयन कीजिए। तो पक्षी विज्ञानी किससे संबंधित है? पक्षियों से संबंधित है। तो नरविज्ञानी किससे संबंधित होंगे? मानव से संबंधित होंगे। तो इसका सही आंसर होगा सी, सी इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उस शब्द का चयन कीजिए जो समूह के बाकी शब्दों से मेल नहीं रखता है। क्या नहीं रखता है? तो इसके ऑप्शन है दही, मक्खन, पनीर। ये तीनों चीज़ें किससे बनती हैं? दूध से, यानी एक समानता रखती हैं, केवल इसमें जो तेल है वो समानता नहीं रखती है। तो ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसी निश्चित कूट भाषा में प्रोडक्शंस को ये लिखा गया है तो इसी कूट भाषा में ओरिएंटेशन को किस प्रकार लिखा जाएगा? ठीक है, अब देखिए ये कोडिंग डिकोडिंग का आपका सवाल है। अब प्रोडक्शंस को देखिए, P R O T U C T I O N, ठीक है, इसको क्या लिखा? Q Q P C V E U H P M T, ये लिखा। अब देखिए पी कितना होता है? पी सोलह पे होता है और क्यू कितने पे होता है? सत्रह, यानी एक जोड़ने पे आ रहा। ठीक है, इसके बाद आर, आर कितने पे होता है? अठारह पे, और क्यू कितने पे होता है? सत्रह, यानी एक माइनस करने पे आ रहा। अब एक प्लस एक माइनस, एक प्लस फिर एक प्लस फिर एक माइनस फिर एक प्लस, लेकिन इसमें जो बीच का वर्ड है वहाँ पे कहानी गड़बड़ है। क्या गड़बड़ है? अब देखिए यहाँ तक तो आपका यू तो यू और भी में एक प्लस हुआ, लेकिन सी और ई, सी कितने पे आता है? तीन पे आता है, और ई कितने पे है? पाँच। कितना प्लस हुआ? दो प्लस हुआ। फिर वापस आगे चलते हैं, टी प्लस वन और यू क्या हो जाएगा? टी में प्लस वन कर देंगे तो यू ट्वेंटी वन हो जाएगा। ठीक है, ट्वेंटी में ट्वेंटी वन, फिर वापस वही सीरीज चलने लगी, यानी यहाँ के कितने पाँच अंक और यहाँ के पाँच अक्षर, इन और बीच में दो प्लस होगा, यहाँ प्लस माइनस प्लस माइनस। अब यही अपन किसमें ओरिएंटेशन में लगाएंगे, चलिए देखते हैं। यानी ओ, ओ में, ओ में क्या करेंगे, सबसे पहले प्लस वन से स्टार्ट हो रहा है, तो ओ में अगर प्लस वन करेंगे तो क्या आ जाएगा? पी। ठीक है, ओ में अगर प्लस वन करेंगे तो क्या आ जाएगा? पी। इसके बाद आर, आर में क्या करेंगे, आर में अगर क्या करेंगे, प्लस वन के बाद माइनस वन, आर की वैल्यू होती है अठारह, और अठारह में जब माइनस वन करेंगे तो क्या आ जाएगा? सत्रह, और सत्रह किसकी वैल्यू होती है? क्यू की, तो ये क्यू आ गया। इसी प्रकार आई, ई और एन, फाइव अक्षर को छोड़ के अब सीधा आते हैं टी पे। टी की टी की वैल्यू कितनी होती है? ट्वेंटी, ट्वेंटी होती है। कितनी होती है? ट्वेंटी। अगर प्लस माइनस प्लस माइनस से अगर लेते हैं तब देखिए यहाँ पे क्या आ जाएगा, प्लस वन के बाद माइनस वन आएगा, और अगर टी ट्वेंटी में से अगर माइनस वन किया तो एस आ रहा, जबकि एस कहीं भी ऑप्शन में नहीं है। ठीक है, तो इसलिए ये वाला जो कोडिंग डिकोडिंग होगी वो बिल्कुल सही होगी। यानी थ्री में जब टू प्लस किए थे तो फाइव आ गया था, तो ई आ गया था। इसी प्रकार यहाँ क्या करेंगे, टी में दो प्लस करेंगे तो कितना आ जाएगा, भी आ जाएगा, यानी ऑप्शन ए आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके आगे करने की आपको ज़रूरत नहीं है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। रीता की ओर इशारा करते हुए निखिल ने कहा, रीता की ओर इशारा करते हुए किसने कहा? निखिल ने कहा। मैं कौन? निखिल। रीता की माँ के, रीता की ये माँ हो गई, माँ के पुत्र का इकलौता पुत्र है। ठीक है, अब देखना बिल्कुल ध्यान से, रीता की माँ के पुत्र, तो माँ का पुत्र कौन होगा? रीता का भाई होगा। और पुत्र का इकलौता पुत्र, पुत्र का इकलौता पुत्र कौन है? निखिल है। यानी रीता के भाई का लड़का कौन है? निखिल। भाई का लड़का कौन है? निखिल। भाई का लड़का कौन है? निखिल। तो निखिल की रीता कौन हुई? बुआ। बिल्कुल सिंपल। ठीक है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ए, बुआ। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। यदि किसी वर्ष में 25 अगस्त को गुरुवार है, 25 अगस्त को क्या है? गुरुवार है, तो उसी महीने में सोमवारों की संख्या क्या है होगी? तो 25 अगस्त को चूंकि क्या है, गुरुवार है, तो सबसे पहले सोमवारों की संख्या निकालने के लिए 1 अगस्त को अपन 1 तारीख को निकाल लेंगे। तो 1 अगस्त को क्या होगा ये अभी अपन फाइंड करेंगे, क्या होगा। तो 25 से 1 गई, कितना बचा? 24, और डिवाइड बाय क्या कर दिया, 7 कर दिया, तो कितना आ गया, 3 शेष बचा। 7 से भाग करेंगे 24 में, सात तीन इक्कीस, कितना शेष बचेगा, 3 शेष बचेगा। ठीक है, अब 3 शेष का मतलब अगर 3 इसमें से माइनस कर देंगे तो ये वाला दिन आ जाएगा। तो गुरुवार से जब 3 माइनस किया तो क्या आ गया, सोमवार। यानी 1 अगस्त को क्या होगा, सोमवार होगा। क्या होगा, 1 अगस्त को क्या होगा, सोमवार होगा। अब अगर किसी महीने की 1 2 3 तारीख, 31 का अगर महीना है और जो दिन 1 2 3 तारीख को पड़ रहा है वो दिन महीने में कितनी बार आएगा, 5 बार आएगा। तो सोमवार कितनी तारीख को पड़ रहा है, 1 तारीख को, तो सोमवार पूरे महीने में कितने बार आएगा, 5 बार आएगा।
पचास का क्या हो जाएगा आंसर? सी सही हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अठा इक्यासी से पिक्यासी जो ग्राफ दिए हुए हैं, DI के कुछ क्वेश्चन हैं। ग्राफ में एक परीक्षा में सात छात्रों के इतिहास और भूगोल के अंकों का अनुपात दर्शाता है। ठीक है, किसका अनुपात दर्शाता है? इतिहास और भूगोल के अंकों का जो अनुपात है वो ग्राफ में दर्शा रहा है। ठीक है, अब क्वेश्चन देखते हैं। 81 क्वेश्चन क्या कह रहा है? कितने छात्रों ने भूगोल की अपेक्षा इतिहास में ज़्यादा अंक अर्जित किए हैं? किसकी अपेक्षा? भूगोल की अपेक्षा इतिहास में ज़्यादा अंक अर्जित किए हैं। तो यही हो जाएगा, भूगोल नीचे आ जाएगा तो यहाँ वन आ जाएगा, तो इतिहास बटे भूगोल इज ग्रेटर देन वन, यानी इतिहास और भूगोल का जो अनुपात होगा वो किससे ज़्यादा होने चाहिए? एक से, एक से ज़्यादा। तो कितनी जगह है एक से ज़्यादा, कितनी जगह है देख लेते हैं कहाँ पर है। एक से ज़्यादा ये है, एक से ज़्यादा ये है और एक से ज़्यादा ये है। कितनी बार है? तीन बार है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? बी, तीन बार। ठीक है, यानी तीन छात्रों ने क्या किए हैं? इतिहास में ज़्यादा अंक अर्जित किए हैं भूगोल की अपेक्षा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किन छात्रों को भूगोल की अपेक्षा इतिहास में कम अंक मिले हैं? ठीक है, तो किसको, अब इसका जस्ट क्या है? अपोजिट है। तो इतिहास में जिसको ज़्यादा अंक मिल रहे थे उनका मान एक से ज़्यादा आता, और जिसको भूगोल में अगर ज़्यादा अंक मिलेंगे या इतिहास में कम अंक मिलेंगे तो उनका मान क्या आ जाएगा? एक से क्या आ जाएगा? कम आ जाएगा। किसका? हिस्ट्री और इतिहास और भूगोल का जो अनुपात होगा वो क्या होगा? एक से कम होगा अगर इतिहास में कम अंक मिले होंगे। तो देख लेते हैं किस किस का अनुपात कम है। ठीक है, ये देख लेते हैं। देखिए, पहले का अनुपात कम है, दूसरे का अनुपात कम है, तीसरे का एक से कम है और छठवें का एक से कम है। तो एक, दो, तीन और छः, यानी ऑप्शन बी आपका क्या होगा? सही होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। भूगोल में छात्र तीन से चार के मध्य अंक की प्रतिशत बढ़त है। ठीक है, भूगोल में, तो भूगोल में तीन और चार के छात्रों की अंक देखते हैं। भूगोल में कितने हैं? तीन के पॉइंट थ्री फाइव। भूगोल में नहीं, सॉरी, तीसरे छात्र का जो इतिहास और भूगोल का अनुपात है वो कितना है? जीरो पॉइंट थ्री फाइव। और चौथे छात्र का कितना है इतिहास और भूगोल का अनुपात? वन पॉइंट टू फाइव। चूँकि यहाँ पर क्या है, अनुपात दिए हैं, किसी एक का मान नहीं दिया है, इसलिए इसका आंसर क्या होगा? डी, आंकड़े अपर्याप्त हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं।
इतिहास और भूगोल के अधिकतम अनुपात और न्यूनतम अनुपात के बीच अंतर, ठीक है। तो यहाँ अधिकतम अनुपात कहाँ है, सबसे अधिक वैल्यू कौन सी है, ये है। तो अधिकतम अनुपात और न्यूनतम, सबसे न्यूनतम कहाँ है, ग्राफ में से सबसे नीचे होगा। तो ये अधिकतम और न्यूनतम का अंतर कितना आ गया, अंतर यानी घटाना, इससे इसको घटा दिए तो 1.20 यानी ऑप्शन आपका डी सही होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। छात्र चार को, छात्र चार को, चार नंबर कौन सा है, ये चार को भूगोल में साठ अंक मिले हैं, तो उसके इतिहास में अंक ज्ञात करना है। तो छात्र जो चार है उसके नंबर कितने हैं, 1.25। किसके नंबर है ये, ये अनुपात है किसका, इतिहास और भूगोल का अनुपात है। तो इतिहास बटे भूगोल, ये पॉइंट हटाए, नीचे दो जीरो आ गए, तो 125 बटे सौ हो गया, 25 चौको सौ और 25 पंचे 125, यानी इतिहास और भूगोल का जो अनुपात आ गया वो पाँच अनुपात चार आ गया। अब वो कह रहा है भूगोल में कितने अंक मिले, 60। तो भूगोल में 60 बनाने के लिए, चार को 60 बनाने के लिए किससे गुणा कराने पड़ेगा, 15 से। तो ऊपर नीचे 15 से क्या करा दिया, गुणा करा दिया, तो नीचे 15 चौको 60 हो गए, यानी भूगोल में कितने अगर 60 अंक मिलते हैं तो इतिहास में कितने होंगे, पंद्रह बना पिचहत्तर, कितने होंगे, पिचहत्तर, यानी ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगला ग्राफ देखते हैं। बहुत सही, बहुत ज़बरदस्त। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगती हो तो शेयर ज़रूर कर दें, लाइक ज़रूर कर दें, और जो भी क्वेश्चन मैं स्किप कर रहा हूँ वो दूसरी वीडियो में आपको मिलेंगे, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, बेल आइकन जरूर दबा दें। अगला क्वेश्चन देखते हैं, 86 क्वेश्चन। पहले तो ये ग्राफ देखते हैं, ग्राफ का अध्ययन कर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए, ठीक है। तो ग्राफ, ये ग्राफ बना हुआ है, इसमें क्या है, ये कच्चे ऊन का उत्पादन किसमें दिया है, मीट्रिक टन में दिया है। ये विभिन्न वर्षों में कच्चे ऊन का क्या दिया है, उत्पादन दिया है, ठीक है। अब देखते हैं क्वेश्चन क्या कह रहा है, बिल्कुल ध्यान से पढ़ना, बहुत आराम से। कच्चे ऊन के उत्पादन में उच्चतम वृद्धि का वर्ष था। देखो इसमें क्या दे रहा है वो, उच्चतम वृद्धि, ठीक है। और आप लोग बहुत जल्दी लगा देंगे 76, लेकिन इसका आंसर 76 नहीं होगा, यानी 17 18 नहीं होगा। क्यों नहीं होगा उसका रीजन सुन लीजिए। अगर वो पूछता क्वेश्चन में कि कच्चे ऊन के का उत्पादन किस वर्ष अधिकतम था, वृद्धि नहीं पूछता आपसे, क्या बोलता, किस वर्ष में अधिकतम था, तब आप लगाते 17 18। लेकिन आपसे पूछ रहा उच्चतम वृद्धि किस वर्ष हुई है, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा वृद्धि देखिए कहाँ हुई है, ये कितनी हुई है? तिरपन से पैंसठ, और ये कितनी हुई है? पैंसठ से छिहत्तर। तो सबसे अधिक वृद्धि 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 देख लीजिए बस कहाँ हुई है। एक तो ये वृद्धि हुई है, एक ये वृद्धि हुई है, एक ये वृद्धि हुई है, एक ये, चार बार वृद्धि हुई है। लेकिन जो सबसे ज़्यादा वृद्धि हुई है वो कहाँ हुई है? यहाँ पर हुई है। यानी पैंसठ से जब तिरपन माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा? बारह। सबसे अधिक वृद्धि कहाँ हुई है? सोलह सत्रह में। तो इसका आंसर सही होगा सी, दो हज़ार सोलह सत्रह। अगला क्वेश्चन देखते हैं, एट्टी सेवन क्वेश्चन है, क्या है? पहले चार वर्षों के उत्पादन की तुलना में अंतिम चार वर्षों के में कच्चे ऊन का उत्पादन कितने प्रतिशत बढ़ गया? तो पहले चार वर्षों का उत्पादन कितना था? पहले चार वर्ष का उत्पादन कितना था? छप्पन, इक्यावन, तिरपन और पैंसठ। और आखिरी अंक का कितना? आखिरी चार वर्षों का छिहत्तर, अंठावन, अड़सठ और तिहत्तर। ठीक है, तो पहले चार वर्षों का उत्पादन और अंतिम चार वर्षों का उत्पादन क्या कर देंगे? जोड़ देंगे। अब प्रतिशत वृद्धि निकालना है तो कितने की वृद्धि हुई? 225 से कितना हो गया? 275 हो गया, तो 50 की वृद्धि हुई। तो किससे निकालना है? पहले चार से, तो पचास बटे दो सौ पच्चीस इंटू में सौ, इसको सॉल्व करेंगे बाईस पॉइंट टू आपका आंसर आ जाएगा। तो 87 का बी आपका सही आंसर। अगला क्वेश्चन है कि आठ वर्षों के दौरान औसत उत्पादन क्या था? ठीक है, पूरे आठ वर्षों के दौरान। तो ये जो आठों वर्ष के दौरान जो औसत था, तो औसत क्या होता है? सभी का योग बटे संख्या। ठीक है, तो सबका क्या कर देंगे? योग कर देंगे, और कितने से डिवाइड करा देंगे? आठ से डिवाइड करा देंगे। तो औसत बराबर क्या हो जाएगा? योग बटे संख्या। सबका योग कितना आएगा? 500, और आठ क्या है? संख्या है, आठ से 500 में डिवाइड करा देंगे तो ये आंसर आएगा sixty two point five metric ton. तो इसका ऑप्शन बी सही होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं 89, उत्पादन में पिछले पिछले वर्ष की तुलना में अधिकतम प्रतिशत घटत किस वर्ष रही? सबसे अधिक जो घटत रही वो किस वर्ष रही? ठीक है, तो इसको देखते हैं। देखिए सबसे अधिक घटत कहाँ रही, तो घटा कहाँ कहाँ, ये घटा, ठीक है, और यहाँ बढ़ा, यहाँ बढ़ा, यहाँ बढ़ा, फिर ये घटा, और फिर दोनों जगह फिर बढ़ा। ठीक है, तो दो जगह घट रहा है, दो जगह घट रहा है। एक तो चौदह पंद्रह में इक्यावन से छप्पन हुआ, यानी पाँच की कमी हुई, और छिहत्तर से अट्ठावन हुआ। तो ये सबसे अधिकतम क्या थी? कमी थी। ठीक है, तो 2018-19 इसका सही आंसर होगा। ठीक है, देखिए इंग्लिश में भी यही दिया है, the maximum percentage decrease of the production, कहाँ पे सबसे अधिक कम हुआ है, तो 2018-19 में, ठीक है। तो 89 का ये आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, 2014-15 में कच्चे ऊन का उत्पादन 2019-20 के उत्पादन का कितना था, ठीक है। तो 2014-15 का जो कच्चे ऊन का उत्पादन था वो 19-20 के उत्पादन का क्या था, तो 14-15 का उत्पादन देखिए कितना है ग्राफ में, 14-15 का जो उत्पादन है वो कितना है इक्यावन, और 19-20 का कितना है अड़सठ, ठीक है, इक्यावन और अड़सठ यही लिखा मैंने। 2014-15 कितना इक्यावन, 2019-20 का अड़सठ है। तो वो कह रहा है कि इक्यावन अड़सठ का कितना है, बस जैसा लैंग्वेज कह रहा है वैसे ही लिख लिया। क्या कह रहा है 14-15, यानी इसकी जगह क्या लिख दो यहाँ इक्यावन, इसका क्या लिख दो अड़सठ का था, कितना था, तो x की वैल्यू निकालना है अड़सठ, नीचे आ गया इक्यावन बटे अड़सठ, तो ये आ गया सत्रह तिया इक्यावन और सत्रह चौको अड़सठ, तो तीन बटे चार इसका सही आंसर नब्बे का डी सही आंसर आपका हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अगली DI है ये 91 से 95 दी गई तालिका के आधार पर निम्न प्रश्नों के उत्तर दीजिए, ठीक है। पांच सेल्समैन द्वारा अर्जित वार्षिक कमीशन दिया हुआ है, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है, क्या है पहला क्वेश्चन देखते हैं, किस वर्ष में, किस वर्ष में सेल्समैन सी द्वारा, किस वर्ष में सेल्समैन कौन है सी द्वारा अर्जित कमीशन पिछले वर्ष की तुलना में अधिकतम वृद्धि दर्शाता है, किस वर्ष में। तो अगर जैसे यहाँ पे दिए हुए पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस और बीस, कितने वर्ष दिए हुए हैं, छः वर्ष दिए हुए हैं, तो छः का नहीं देखेंगे, केवल जो ऑप्शन में है चार वर्ष उन्हीं का देखेंगे, ठीक है। तो 2016 में सबसे पहले देखेंगे, तो 2016 में सी का कितना कितना वृद्धि हुई, तो 15 में छब्बीस आठ सौ पचास था और 16 में कितना हो गया सत्ताईस नौ सौ हो गया, सत्ताईस सॉरी सी का देखना है तो सी का छब्बीस दो सौ था और सोलह में सत्ताईस आठ सौ हो गया, तो सत्ताईस आठ सौ से छब्बीस दो सौ माइनस करी, यानी कितने की वृद्धि हुई सोलह सौ की। अगला देखेंगे क्या 2017 में, 2017 में सी का कितना था अट्ठाईस दो सौ और सोलह में कितना था सत्ताईस आठ सौ, इसको माइनस किया चार सौ की वृद्धि हुई। इसी प्रकार 2018 का करेंगे तो उनतीस सौ माइनस उनतीस उनतीस हज़ार सौ माइनस अट्ठाईस दो सौ, ये माइनस करेंगे तो नौ सौ आ जाएगा। इसी प्रकार 2019 में देखेंगे तो उनतीस चार सौ माइनस उनतीस सौ यानी तीन सौ, यानी सबसे अधिक वृद्धि कहाँ रही? 2016 में। तो इसका सही आंसर ए 2016 हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि वर्ष 2018 में, वर्ष 2018 में बी का कमीशन पाँच सेल्समैनों के उसी वर्ष के, किस वर्ष के? 2018 के कुल कमीशन का लगभग कितना प्रतिशत था? ठीक है, तो 2018 में सभी सेल्समैनों का कितना है? 2018 में सभी सेल्समैनों का एक लाख छियालीस हज़ार नौ सौ साठ है और किसका निकालना था? बी का कितना है? अट्ठाईस हज़ार है। ठीक है, तो इसको सॉल्व कर लेंगे। अट्ठाईस हज़ार कितने का? एक लाख छियालीस हज़ार नौ सौ साठ का कितना प्रतिशत है? हंड्रेड से गुणा करा दिया, इसको सॉल्व कर लेंगे तो ये आंसर आ जाएगा उन्नीस पॉइंट जीरो फाइव, यानी ए आंसर आपका बिल्कुल सही होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस सेल्समैन का 2018 में कमीशन 2015 की तुलना में उच्चतम वृद्धि दर्शाता है? जो इस क्वेश्चन यानी जो जैसा क्वेश्चन आपका 91 था उसी प्रकार 93 है। ठीक है, तो 2018 के जो कमीशन है वो देख इसमें ऑप्शन से ही उठाएंगे। ए का कितना था 2018 में मैं कमीशन 2015 की तुलना में कितने, 2018 में कितना था उनतीस आठ सौ, पंद्रह में कितना था सत्ताईस तीन सौ पचास, सौ चौबीस सौ पचास हो गया जी। इसी प्रकार सॉल्व कर लेंगे तो सबसे अधिक जो इसका किसने उच्चतम वृद्धि दर्शाई है, सी ने, तो सी इसका सही आंसर हो जाएगा, यानी डी, डी ऑप्शन यानी सी ने सबसे अधिक उच्चतम वृद्धि दर्शाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। 29 क्वेश्चन है, निम्न में से किस वर्ष में किसी सेल्समैन, किसी भी सेल्समैन द्वारा अर्जित उच्चतम और न्यूनतम कमीशन का अंतर अधिकतम है? ठीक है, तो ये भी ऑप्शन से उठाएंगे, सब सारे वर्ष का नहीं निकालेंगे, टाइम बचाना है। तो 2017 का सबसे पहले निकालेंगे मैक्सिमम कितना है। ठीक है, तो 2017 का मैक्सिमम कितना था, देखिए 2017 का मैक्सिमम कितना है, ये है आपका उनतीस आठ सौ, और मिनिमम कितना है पच्चीस दो सौ। इसी प्रकार सारे वर्ष का डिफरेंस निकाल लेंगे। ठीक है, तो ये मैंने निकाला हुआ है उनतीस आठ सौ माइनस पच्चीस दो सौ छियालीस सौ। दो हज़ार अठारह का निकाला है तीस हज़ार साठ, अट्ठाईस हज़ार बीस सौ साठ। इसी प्रकार दो हज़ार उन्नीस का इस बार दो हज़ार। तो सबसे जो अधिकतम और न्यूनतम कमीशन का जो अंतर है वो अधिकतम कहाँ पे है, देखिए चारों में अधिक कौन सा है, 2019 का, तो इसका सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2019 में सेल्समैन डी द्वारा अर्जित कमीशन ए द्वारा अर्जित कमीशन का लगभग कितना प्रतिशत है? ठीक है, तो 2019 में देख लेंगे डी द्वारा अर्जित कमीशन ए द्वारा, 2019 में डी द्वारा और ए द्वारा, तो 2019 में डी द्वारा कितना कमीशन आ रहा उनतीस हज़ार आठ सौ और ए का कितना आ रहा चौबीस छः सौ, तो एक दूसरे से प्रतिशत निकाल लेंगे। ठीक है, तो चौबीस हज़ार छः सौ उनतीस हज़ार आठ सौ कितना प्रतिशत है चौबीस हज़ार छः सौ का। इस प्रकार सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा आंसर 82.5 है, चूँकि इसमें कोई ऑप्शन नहीं है इसलिए ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आखिरी DI है आपकी, क्या है 96 से 100 तक ये क्वेश्चन दिए हुए हैं। इसमें विभिन्न चार शेयर दिए हुए हैं जिनमें खुले खातों की संख्या दी हुई है, मई में, जून में, जुलाई, अगस्त, सितंबर में कितने कितने खाते खोले गए। मैंने यहीं पर इनका ऐड कर दिया है ताकि क्वेश्चन सॉल्व कराने में आपको आसानी होगी। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले 96 क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से किस महीने में खुले खातों की संख्या का औसत महत्तम है। ठीक है, तो सारे महीनों का नहीं निकालेंगे, जो चार महीने दिए हुए हैं ऑप्शन में उनका ही निकाल लेंगे। तो औसत निकालना है तो औसत जून का क्या होगा, सभी को जोड़ दो। जून का औसत क्या होगा, योग बटे संख्या, तो जून का औसत कितना हो जाएगा, योग कितना है 28 प्लस अठारह प्लस पैंतालीस प्लस बयालीस, यानी कितना आ गया एक सौ तैंतीस। और कितनी संख्या से कितने बार कितनी कंपनियां हैं, चार कंपनियां, चार से भाग कर देंगे तो एक सौ तैंतीस डिवाइड बाय आपका क्या हो जाएगा चार हो जाएगा, तो ये आ जाएगा तैंतीस पॉइंट टू फाइव। इसी प्रकार सितंबर का योग बटे संख्या से निकाल लेंगे, इसी प्रकार अगस्त का, इसी प्रकार मई का। ठीक है, तो आपका सही आंसर सबसे औसत सबसे अधिक किसका है, सितंबर का है, तो बी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला है, अगस्त में खुले खातों की संख्या जून में खुले खातों की संख्या से लगभग कितने प्रतिशत कम थी। ठीक है, तो अगस्त में खुले खातों की संख्या कितनी है देख लेते हैं। अगस्त में कितने खाते खुले, 180। अगस्त में कुल कितने खाते खुले, 180। और अगस्त का वो किससे पूछ रहा, अगस्त का किससे पूछ रहा, जून से। तो जून में कितने खाते खुले, 133। तो इसमें निकाल लेंगे, 133 अगस्त में खुले थे, जून में एक सौ तैंतीस, एक सौ अस्सी अगस्त में, एक सौ तैंतीस जून में, तो माइनस करके किससे निकालना है, एक सौ तैंतीस से इंटू सौ, तो पैंतीस पॉइंट तीन इसका बी आंसर सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मई से सितंबर तक, मई से सितंबर तक एंजल में खुले खातों की संख्या से, तो मई से सितंबर तक एंजल में कुल कितने खाते खुले, ये खाते खुले यानी 208 खाते खुले।
संख्या से जेरोधा में खुले खातों की संख्या का अनुपात। जेरोधा में कितने खाते खुले कुल? जी इतने खाते खुले मई से सितंबर तक कितने? 200। तो 208 बटे 200 कितना अनुपात आ जाएगा? 1.04, ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, किस शेयर ब्रोकर में खुले खातों की औसत संख्या महत्तम है? ठीक है, तो जिसका योग अधिकतम होगा उसकी संख्या औसत भी अधिकतम होगा। तो किस शेयर की है? जैसे एंजल के कितने खाते टोटल खुले? 208, ठीक है, इसके बाद शेर खान के एक सौ सैंतालीस, जेरोधा के 200 और ट्रेडबुल के 232। सबसे अधिक खाते किसके खुले? 232 किसके? ट्रेडबुल के। तो सबसे ज़्यादा औसत भी किसका अधिक होगा? ट्रेडबुल का, यानी सी ऑप्शन इसका सही होगा, ट्रेडबुल। अगला क्वेश्चन है, ट्रेडबुल में खुले खातों की संख्या का औसत शेर खान में खुले खातों की संख्या के औसत का लगभग कितना प्रतिशत कम या ज़्यादा है? ट्रेडबुल में टोल के कुल कितने खाते खुले? 232, तो औसत कितना आ जाएगा? 232, और संख्या कितने कितने महीने का है? 5 महीने का, डिवाइड बाय 5, तो 46.4 हो जाएगा। छियालीस, शेर खान में कुल कितने खाते खुले? एक सौ सैंतालीस, डिवाइड बाय कितने महीने में खुले? 5 महीने में, तो इसका औसत आ जाएगा 29.4। ठीक है, अब इनका क्या निकालना है, कितने प्रतिशत कम या ज़्यादा है, तो डिफरेंस कितना आ गया इनका, इनका डिफरेंस आ गया 17, किससे निकालना है? शेर खान से, इंटू सौ, सॉल्व करेंगे तो आंसर आएगा 57.82। तो ए ऑप्शन आपका बिल्कुल सही होगा। ठीक है दोस्तों, दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।